कोरोना से बचाव के लिए लगा देशव्यापी लॉकडाउन अब धीरे धीरे खुलने लगा है। इसी बीच अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान के डायरेक्टर डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने एक बार फिर कोरोना के मामलों को लेकर चिंता जताई है। डॉक्टर गुलेरिया का दावा है कि कोरोना वायरस का पीक पर आना अभी बाकी है। अलग अलग राज्यों में अलग अलग समय पर कोरोना वायरस के मामले बढ़ सकते हैं। कम्युनिटी ट्रांसफ़र पर डॉक्टर गुलेरिया ने कहा कि दिल्ली मुंबई हॉटस्पॉट है, वहां हम कह सकते हैं कि लोकल ट्रांसमिशन हो रहा है। पूरे देश में ऐसी स्थिति नज़र नहीं आ रही। 10 से 12 ऐसे शहर हैं जहां पर लोकल ट्रांसमिशन के चांसेस हैं। 70 से 80 केस एम्स में ऐसे ही आ रहे हैं। लॉकडाउन से कहीं ना कहीं फ़ायदा ज़रूर हुआ है। हालांकि गरीबों की मदद के लिए लॉकडाउन खोलना भी ज़रूरी हो गया था। डॉक्टर गुलेरिया ने कहा कि लॉकडाउन खुल रहा है तो हर व्यक्ति की जिम्मेदारी बढ़ जाती है। ऐसे में लोगों के लिए सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क लगाना ज़रूरी होगा। कोरोना के मरीजों के लिए बेड और वेंटिलेटर्स की कमी पर डॉक्टर गुलेरिया ने कहा कि बेड और वेंटिलेटर्स का ध्यान रखते हुए हमें प्लानिंग चेंज करनी होगी। जिन लोगों में संक्रमण के लक्षण हैं उन्हें घर पर रहना चाहिए, उन्हें एडमिट नहीं करना चाहिए। डॉक्टर गुलेरिया ने कहा कि हमने देखा है कि माइल्ड पेशेंट खुद ही ठीक हो जाते हैं, उन्हें ज़्यादा ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं होती। स्वास्थ्यकर्मियों के कोरोना पॉजिटिव होने पर उन्होंने कहा कि ज़्यादातर स्वास्थ्यकर्मी जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं वो नॉन कोविड 19 एरिया से आते हैं। इससे साबित हो रहा है कि जो लोग बाहर से आ रहे हैं वो इन्फेक्शन लेकर अस्पताल में आ रहे हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जो लोग यात्रा कर रहे हैं वो अपनी जिम्मेदारी समझें। हालांकि भारत में मृत्यु दर बहुत कम है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.